इंडिया के हीरो murlikant petkar, जिनका बचपन से सपना था कि इंडिया को ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल देना। हाय दोस्तों, welcome to filmy Mohan. तो दोस्तों, मैंने chandu champion देखी, जो कि murlikant petkar की बायोपिक है। आज के टाइम में अगर कोई बोले कि मुझे इंडिया को ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल जिताना है तो काफ़ी सारे सपोर्ट मिलता है, पॉजिटिव सपोर्ट। लेकिन यही बात नाइनटीन सिक्सटीज़ में अगर कोई बोलता था तो उस पर लोग हंसते थे। लेकिन सारी हंसी, सारी डाउट्स को पीछे छोड़कर murlikant petkar आगे आते हैं और इंडियन आर्मी ज्वाइन करते हैं और एक बहुत ही काबिल बॉक्सर बनते हैं। लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर होता है। इम्तिहान अभी बाकी था। पाकिस्तान के साथ 65 के वॉर में 9 गोलियां लगती है murlikant petkar को। मिराकुलसली वो बच जाते हैं, लेकिन पैरालाइज्ड हो जाते हैं और उनका जो इंडिया को गोल्ड मेडल दिलाने का सपना होता है वो टूट जाता है, या फिर ऐसा कहें कि इम्पॉसिबल हो जाता है। लेकिन एक हीरो के डिक्शनरी में इम्पॉसिबल चीज़ होती नहीं है। Sheer determination, never give up attitude Murlikant Petkar को paralympics में जगह दिलाती है। स्विमिंग के कैटेगरी में वो पार्टिसिपेट करते हैं और क्या वो इंडिया को गोल्ड मेडल दिला पाते हैं या नहीं, ये जानने के लिए देखिए movie Chandu Champion. Chandu Champion directed by Kabir Khan, lead actor में है Kartik aryan. Kabir khan ने chandu champion बना के एक बहुत अच्छा ट्रिब्यूट दिया है murlikant petkar को। ऐसी सब्जेक्ट पे जब मूवी बनती है तो एक आपको बना बनाया story line, strong motivating story line मिल जाती है। आपका बस यही काम रहता है कि इनोवेटिव डायरेक्शन और पावरफुल परफॉर्मेंस के साथ आप मूवी को एक Epic लेवल पे लेके जाइए। तो क्या chandu champion एक Epic दर्जे की मूवी है, आइए जानते हैं। तो टू बी ऑनेस्ट ये मूवी मुझे अच्छी लगी। क्यों नहीं अच्छी लगेगी, इतनी इंस्पायरिंग स्टोरी है, लेकिन मूवी जो है वो Epic लेवल पे नहीं जाती है और इसके दो रीजंस हैं। फर्स्ट जो है वो है टेम्पलेट। स्पोर्ट्स पर्सन पे जब एक मूवी बनती है और जो कि एक पीरियोडिक ड्रामा मूवी होती है, एक स्पेसिफिक टेम्पलेट पे बनती है, जहाँ पे एक बचपन से एक बंदा होता है जो कि देश के लिए कुछ करना चाहता है और बहुत सारा प्रॉब्लम, मुश्किल, इम्पॉसिबल सिनेरियो से लड़के एंड में वो फाइनली देश का नाम रोशन करता है। और यही टेम्पलेट chandu champion में फॉलो किया जाता है, जो कि आपको बहुत जगहों पे भाग मिल्खा भाग की याद दिलाती है। जो इनोवेशन चाहिए था डायरेक्शन में वो मिलती नहीं है। Kabir khan की जो टिपिकल डायरेक्शन है वो आपको पता चल जाएगा इस मूवी में। कुछ गिने चुने जगहों को छोड़ के ऐसा कोई वाव मोमेंट या फिर गूज बम्प्स वाले सीन्स नहीं है जो कि ऑडियंस के दिमाग में घर कर जाए और आपको दोबारा थिएटर में जाने का मन करे। रीज़न टू, Kartik aryan, जो एक बेहतरीन एक्टर हैं, टैलेंटेड एक्टर हैं, लेकिन इस कैरेक्टर के लिए जहाँ पे बहुत सारा वेरिएशन चाहिए होगा एक्टिंग में, वहाँ पे Kartik Aaryan fails to deliver. Murlikant Petkar एक टीनेज, एक यंगस्टर, एक स्पोर्ट्स पर्सन, एक वॉरियर, उसके बाद एक पैरालाइज्ड एथलीट और फिर एक ओल्ड मैन। जब इतना सारा वैरायटी है आपके रोल में, वहाँ पे आपके एक्टिंग में भी बहुत सारा वेरिएशन आना लाजमी होता है। Kartik Aaryan has tried his level best to give his best performance in this movie, लेकिन बहुत सारी जगहों पे मैं कनेक्ट नहीं कर पाता उनकी एक्टिंग और murlikant petkar के साथ। Nevertheless Kartik Aaryan has done a good job. आप ये मूवी देख सकते हैं पूरी फैमिली के साथ, लेकिन मेरा एक्सपेक्टेशन काफ़ी ज़्यादा थी इस मूवी को लेके। और अगर आपने ये मूवी देख रखी है, कैसी लगी आपको ये मूवी कमेंट सेक्शन में बताइए। और वीडियो को अगर आपने यहाँ तक देख रखा है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है। इसी के साथ Filmy Mohan signing off, tata.